Hello guys and welcome to the channel. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी ठीक होंगे गाइस। सो अभी इस टाइम पर जो एनर्जीज लेकर आई हूँ आप सभी के लिए नेक्स्ट थ्री डेज़ की एनर्जी है। सो गाइस आपके रिलेशन के लिए हम देखने वाले हैं नेक्स्ट थ्री डेज़ की एनर्जी। आपके पर्सन क्या कुछ सोच रहे हैं अगले तीन दिनों में आपके लिए, क्या आपके पर्सन नेक्स्ट थ्री डेज़ में आपके लिए कोई एक्शन लेंगे। एनर्जीज बेसिकली हम चेक करने वाले हैं कि आपके पर्सन का कोई एक्शन होगा आपके लिए, कोई स्ट्रॉन्ग डिसीजन लेंगे आपके पर्सन आपके लिए नेक्स्ट थ्री डेज़ में। सो गाइस एनर्जीज़ को मैं स्टार्ट कर लेती हूँ लेना। ऑल साइन रीडिंग है, किसी भी साइन के हो आप इस रीडिंग को देख सकते हो। एनर्जीज अगर आपके साथ में मैच कर रही हैं गाइस, देख लेती हूँ। पर्सन का नेम ज़रूर से लिखिए कमेंट सेक्शन में ताकि एनर्जीज आपके साथ में रेजोनेट करें। नेक्स्ट थ्री डेज़ में क्या आपके पर्सन आपके लिए कोई एक्शन लेंगे, क्या इन पर्सन का कोई एक्शन होगा नेक्स्ट थ्री डेज़ में? एंजल्स प्लीज़ गाइड करें, यूनिवर्स प्लीज़ गाइड करें। नेक्स्ट थ्री डेज़ में क्या कुछ एक्शन हो सकता है आपके पर्सन का आपके लिए। सो चैरियट की एनर्जीज चेंज तो है गाइस, यहाँ पर चेंज की एनर्जीज मुझे सबसे पहले मिल रही हैं कि कोई चेंज आने वाला है आपके रिलेशन में। कोई टावर मोमेंट्स की एनर्जी नज़र आ रही है गाइस आपके रिलेशन में। मुझे इस टाइम पे एनर्जी मिल रही है कि आप अपने पर्सन के साथ में नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में हो सकते हैं, ब्लॉक सिचुएशन में हो सकते हैं, डिस्टेंसेस नज़र आ रहे हैं इस टाइम पे मुझे आपके और आपके पर्सन के रिलेशन में कोई दूरियां नज़र आ रही हैं। जैसे अभी इस टाइम पर आप लोग दूसरे के साथ में तो कॉन्टैक्ट में नहीं है, या फिर अगर इस टाइम पे आप लोग दूसरे के साथ में कांटेक्ट में हैं तो कोई मिसअंडरस्टैंडिंग है, कोई बहुत ज़्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग मुझे नज़र आ रही है। कुछ कुछ एनर्जी ऐसी नज़र आ रही है कि शायद जैसे आपके पर्सन किसी बात को आपको लेकर या तो नाराज़ हो गए हैं, या फिर आपकी तरफ से ऐसी एनर्जी है कि आप अपने पर्सन का किसी बात को लेकर बहुत ज़्यादा बुरा मान गए हैं या फिर आप नाराज़ हो गए हैं, और उन चीज़ों में कहीं ना कहीं अब मुझे चेंज आता हुआ नज़र आ रहा है। नेक्स्ट थ्री डेज़ में, अगले तीन दिनों में कोई चेंज मुझे आता हुआ नज़र आ रहा है आपके रिलेशन में। जिस बात में इस टाइम पर सबसे ज़्यादा आपका फोकस है, जो भी बात है आपके रिलेशन में, कोई मिसअंडरस्टैंडिंग से रिलेटेड हो, थर्ड पर्सन से रिलेटेड हो, कोई भी ऐसी सिचुएशन अगर आपके रिलेशन में इस टाइम पर है जिससे आप या फिर आपके पर्सन नाराज़ हैं एक दूसरे से, या फिर जिस बात की वजह से आप लोग इन दूरियों में आ गए, या फिर जिस बात के लिए आप लोग इस टाइम पर नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में है, उसी बात में कहीं ना कहीं एक स्ट्रॉन्ग चेंज आता हुआ नज़र आ रहा है। वही चीज़ कहीं ना कहीं एक स्ट्रॉन्ग चेंज को लेकर आ रही है। आपके पर्सन गाइस इस टाइम पे मुझे ऐसी एनर्जीज में नज़र आ रहे हैं कि जैसे वो पर्सन किसी कंट्रोल से बाहर आना चाहते हैं, या फिर आपके पर्सन जो है इस टाइम पर किसी ऑर्डर में अपने आप को महसूस कर रहे हैं। कोई थर्ड पर्सन ऐसे हैं जो जिन्होंने कभी उनको गाइड किया है और अब आपके पर्सन जो है वो उनकी गाइडेंस को नहीं सुनना चाह रहे हैं। अब ये पर्सन जो है अपना खुद से डिसीज़न लेना चाहते हैं, उनकी गाइडेंस बिल्कुल भी नहीं चाहते हैं कि कोई इनको अदर पर्सन जो है गाइड करे। आपके पर्सन इस टाइम पे मुझे किसी डिफ़िकल्ट सिचुएशन से बाहर निकलते हुए नज़र आ रहे हैं। जैसे आपके जो पर्सन है किसी thirdparty सिचुएशन से या तो बाहर निकल रहे हैं या बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं। साइन की बात करूं गाइस तो मुझे यहाँ पर सेजिटेरियस की एनर्जी सबसे पहले लग रही है। सेजिटेरियस की एनर्जीज हो सकती हैं आपके पर्सन की, कैप्रिकॉन हो सकती हैं, जेमिनी की एनर्जी है यहाँ पर, लिब्रा की एनर्जी है आपके पर्सन के लिए।
एक्वेरियस एनर्जीज़ यहाँ पर हो सकती हैं, एक्वेरियस हो सकते हैं, कैंसर हो सकते हैं आपके पर्सन। सो अगर इन पर्सन के साइन है आपके या फिर आपके पर्सन के, तो आप इस एनर्जीज़ को अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि आपके जो पर्सन है इस टाइम पर इस सिचुएशन से बाहर आना चाह रहे हैं, कोई चेंज आ रहा है, कोई शॉकिंग चेंज मुझे आपके एनर्जीज़ में भी आता हुआ नज़र आ रहा है गाइस। नेक्स्ट थ्री डेज़ में कोई ऐसी बात आपको पता चल सकती है अपने रिलेशन में जिससे आप शॉक हो सकते हो, या फिर अपने पर्सन की तरफ से कोई ऐसा चेंज मुझे आपकी तरफ आता हुआ नज़र आ रहा है जिससे आप शॉक होने वाले हो। बहुत ज़्यादा आपके साथ में कुछ अनएक्सपेक्टेड चीज़ें मुझे आती हुई नज़र आ रही हैं। वो चीज़ें कुछ ऐसी हो सकती हैं आपके रिलेशन में नेक्स्ट थ्री डेज़ में जो आपने एक्सपेक्ट नहीं करी थी, आपने सोची नहीं थी और आपको कहीं ना कहीं देखने को मिल सकती है अपने रिलेशन में। इस टाइम पे गाइस आपके मन में क्या चल रहा है, क्या चीज़ इस टाइम पर आप सबसे ज़्यादा सोच रहे हो, कहीं ना कहीं वही चीज़ आपके रिलेशन में एक चेंज को लेकर आती हुई नज़र आ रही है। अब मैं एनर्जीज़ को और चेक कर लेती हूँ, क्या आपके पर्सन नेक्स्ट थ्री डेज़ में आपके लिए कोई स्ट्रॉन्ग एक्शन लेंगे, क्या कुछ एक्शन रहेगा आपके पर्सन का। पर्सनल प्रेडिक्शन अगर आप लेना चाहते हैं गाइस तो इस टाइम पे नवरात्रि के लिए जो है मैंने एक ऑफ़र दिया है, एक डिस्काउंट ऑफ़र दिया है सिर्फ और सिर्फ पर्सनल रीडिंग्स पे। अगर आप पर्सनली अपना प्रेडिक्शन लेना चाहते हैं गाइस तो पर्सनल प्रेडिक्शन के लिए इस वक्त जो स्क्रीन पे व्हाट्सएप नंबर आ रहा है आप उससे मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ व्हाट्सएप कीजिएगा गाइस, कॉल मत कीजिएगा। मैं आपके साथ जो है एनर्जीज़ को आगे लेना स्टार्ट करती हूँ। एक बार फिर से अपने पर्सन का नेम लिखें एंड मैं चेक कर लेती हूँ कि आपके पर्सन का क्या कुछ NEXT ACTION हो सकता है नेक्स्ट थ्री डेज़ में, अगले तीन दिनों में। Okay, so next three days में गाइस फर्स्ट एनर्जी मुझे मिल रही है आप में से किसी के पर्सन के लिए जो इस टाइम पे बहुत गुस्से में है, नाराज़ हैं, बहुत ही ज़्यादा इन पर्सन का जो माइंड है इस टाइम पर किसी काम में नहीं लग रहा है। ऐसा लग रहा है गाइस कि जैसे किसी थर्ड पर्सन से बहुत ज़्यादा परेशान है, किसी थर्ड पर्सन से बाहर आने की कोशिश कर रहे हैं, या किसी थर्ड पर्सन को बहुत ज़्यादा गुस्सा हो रहे हैं, उनके ऊपर बहुत ज़्यादा नाराज़ हो रहे हैं और इसी नाराज़गी से कहीं ना कहीं तंग आकर ये पर्सन जो है आपके लिए कोई स्ट्रॉन्ग एक्शन लेने वाले हैं नेक्स्ट थ्री डेज़ में। किसी थर्ड पर्सन की एनर्जी बहुत ज़्यादा है गाइस, हो सकता है आपके साथ मुझे एनर्जीज़ है रेजोनेट करे, रेजोनेट नहीं भी कर सकती हैं। अगर आपके रिलेशन में कोई थर्ड पर्सन सिचुएशन है तो मुझे यहाँ पर ऐसी एनर्जी मिल रही है कि ये पर्सन किसी थर्ड पर्सन से जैसे छूट कर आपके पास कम बैक हो रहे हैं, उल्टे पैर जैसे ये पर्सन आपके पास अब दौड़ते हुए मुझे आते हुए नजर आ रहे हैं कि जैसे अभी जो पर्सन है बिल्कुल सब कुछ छोड़कर आपकी लाइफ में जो है कम बैक होना चाहते हैं। मेच्योर बहुत ज़्यादा है इस टाइम पे आपके पर्सन की एनर्जी, हाईली मेच्योर एनर्जीज़ हैं, बहुत मेच्योरिटी से डिसीज़न लेंगे ये पर्सन, जल्दबाजी में कोई डिसीज़न नहीं लेंगे, जल्दबाजी में कोई भी ऐसा काम नहीं करेंगे जिससे इन पर्सन को आगे गिल्ट हो। और इसीलिए मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि पर्सन ने डिसीज़न लिया है, आप में से कई लोगों के पर्सन की एनर्जी मिल रही है कि अब वो जब भी डिसीज़न लेंगे आपके लिए एक परमानेंट यूनियन का डिसीज़न लेंगे, यानी कि परमानेंटली आपकी लाइफ में कम बैक होंगे। ऐसा नहीं करेंगे पर्सन के आपकी लाइफ में कम बैक हो और उसके बाद जब आप इनसे कोई कमिटमेंट मांगे तब ये पर्सन जो है वापस से ऑन ऑफ सिचुएशन में है। सो नेक्स्ट थ्री डेज़ में कोई ऐसी एनर्जी मिल रही है कि जैसे ये पर्सन आपकी लाइफ में किसी आ, कुछ लेकर आते हुए नज़र आ रहे हैं, कोई मैच्योर एनर्जीज़ में आकर ये पर्सन जो है कोई डिसीजन लेते हुए नज़र आ रहे हैं। पास्ट में इन पर्सन ने अगर आपको कोई कमिटमेंट दिया है उसको पूरा नहीं कर पाए हैं तो उस बात का बहुत बर्डन है इन पर्सन के मन में और उसके लिए कोई strong decision next three days में आपके पर्सन ले सकते हैं। एक एनर्जी मुझे ऐसी भी है गाइस कि यहाँ पर नेक्स्ट थ्री डेज़ में आपको किसी बात को लेकर अगर गुस्सा आता है तो कहीं ना कहीं आपको उस गुस्से को अवॉइड करना है। ऐसी एनर्जी यहाँ पर मुझे आपके लिए लेकर आती हुई नज़र आ रही है। किसी बात को लेकर आप मुझे गुस्से में ऐसा लग रहा है किसी आप हो सकते हो, सो, किसी तरह से गुस्से से आपको बचना है। एंड the lovers, सो आपके पर्सन गाइस फाइनली आपके लिए जो एनर्जी लेकर आ रहे हैं नेक्स्ट थ्री डेज़ में, I hope आपके साथ में एनर्जीज हैं, रेजोनेट करें। एनर्जीज आपको बिल्कुल क्लियर हो कि नेक्स्ट थ्री डेज़ में आपको रीडिंग के एंड एंड तक एनर्जीज मिल चुकी हैं कि आपके पर्सन आपके लिए लवर्स की एनर्जीज़ को लेकर आ रहे हैं। बहुत लविंग डिसीजन होगा आपके पर्सन का, एक स्ट्रॉन्ग डिसीजन होगा आपके लिए। यहाँ पे मुझे बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जी मिल रही है। पर्सन के कुछ लेटर्स नज़र आ रहे हैं कि आपके पर्सन कौन कौन हो सकते हैं जो आपके लिए नेक्स्ट थ्री डेज़ में एक या तो गिफ्ट को लेकर आ रहे हैं, प्रपोजल को लेकर आ रहे हैं, कमिटमेंट को लेकर आ रहे हैं, किसी किए हुए वादे को पूरा करने आ रहे हैं। सो यहाँ पर लेटर सबसे पहले मुझे एच नज़र आ रहा है। अगर आपके पर्सन का नेम लेटर एच से शुरू हो रहा है तो बहुत ही ज़्यादा इस टाइम पे पर्सन पर्सन जो है मैच्योर होकर कोई डिसीजन लेते हुए नजर आ रहे हैं। लेटर एम बहुत ज़्यादा यहाँ पर शो हो रहा है। आपके पर्सन के नेम में अगर लेटर एस आता है या फिर लेटर are आता है तो बहुत ज़्यादा इस टाइम पे पर्सन आपके लिए लविंग एनर्जी को महसूस कर रहे हैं। किसी के पर्सन के नेम के लेटर जो है इस टाइम पे मुझे लेटर टी से नज़र आ रहा है कि आपके जो पर्सन का नेम है वो लेटर टी से स्टार्ट होता है या फिर लेटर you या वी से स्टार्ट होता है। वो यू भी हो सकता है, वी भी हो सकता है। ऐसी कुछ एनर्जी इस टाइम पे मुझे मिल रही है आपके पर्सन के नेम के लेटर्स में। सो गाइस यहाँ पर नंबर्स की बात करूँ तो नंबर सेवन इस टाइम पे मुझे आपके रिलेशन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नज़र आ रहा है। नंबर फाइव की हाईली एनर्जी है कि आपके रिलेशन में कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से नंबर फाइव जो है आपके रिलेशन को इस टाइम पे इफेक्ट कर रहा है। कोई अच्छा जो है रिजल्ट आपको मिल सकता है नंबर फाइव में। सो I hope आपके साथ मुझे रीडिंग है रेजोनेट की हो। Till the time take care, have a nice day.